Hello friends, welcome to exam trainer YouTube channel. Exam trainer YouTube channel में आपका स्वागत है। तो आज के इस सीरीज़ में हम देखेंगे पिछले वर्ष के प्रश्न यानी कि एनटीपीसी और group d के एग्जाम के लिए Number System यानी कि संख्या पद्धति के महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के लिए बेनिफिट होगा। तो प्लीज़ आप जो है इस Exam Trainer यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि जो भी वीडियो हम आपके लिए अपलोड करें आपको उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। और यदि वीडियो अच्छा लगता है तो आप वीडियो को ज़रूर लाइक करें, अपने दोस्तों के पास इसे शेयर भी करें और जो भी आपको सुझाव देना आप कमेंट के माध्यम से हमें अपनी सुझाव दे सकते हैं। तो चलिए आज के क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। आज का पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, आपके सामने ये रहा। आज का पहला क्वेश्चन आपके सामने कि दो क्रमागत विषम संख्याओं का गुणनफल 399 है, तो यानी कि 399 है, तो उनमें से छोटी संख्या याद करें। अब पिछले लेक्चर में हमने एक आपसे क्वेश्चन, आपको क्वेश्चन बताया था कि उसमें दिया था सम संख्या। तो आप देखिए हम बता रहे हैं आपको कि आपको उस क्लास में भी यानी जो है इसके पिछले लेक्चर में भी हमने बताया था कि सम संख्या हो या विषम संख्या, जब दो लगातार विषम संख्या या सम संख्या उनका गुणनफल करेंगे, यदि विषम संख्या है गुणनफल करेंगे दोनों का लगातार है तो उसमें यदि एक जोड़ते हैं तो उनकी बीच की जो सम संख्या होती है उसका वो क्या होता है, स्क्वायर होता है। ठीक है, यदि सम संख्या का गुणनफल है तो बीच की जो संख्या उसमें एक जोड़ेंगे तो बीच की जो संख्या है विषम उसका स्क्वायर होता है। जैसे फॉर एग्जांपल अभी यही क्वेश्चन है आपका 399, इसमें एक जोड़ दें तो क्या हो जाएगा 400, और ये क्या चीज़ था, विषम संख्या का गुणनफल था, तो 400 ये स्क्वायर है किसका, 20 का, यानी जो बीच की संख्या है ये क्या है, 20 है, तो इससे पहले क्या होगा 19, यानी विषम संख्या 19 होगी और बाद की संख्या 21 होगी, जो 20 के बाद 21, यानी कि 19 और 21 दो संख्या है जिनका गुणनफल जो है क्या है 399 है। यानी इस क्वेश्चन का right answer option number B 19। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे वही चीज़ें जो है आप एक ट्रेडिशनल मेथड इस तरीके से कर सकते हैं। माना क्रमागत विषम संख्या एक्स और एक्स प्लस टू, तो एक्स और एक्स प्लस टू का 399, x square plus two x minus three ninety nine equal to zero. अब यहाँ पे समीकरण जो बना आपका आया वैल्यू एक्स प्लस इक्कीस और एक्स माइनस इक्कीस इक्वल टू जीरो, तो एक्स इक्वल टू जी उन्नीस होगा, ठीक है ना, x minus nineteen equal to zero, तो एक्स इक्वल टू उन्नीस यानी नाइनटीन, और एक्स प्लस इक्कीस यदि लेते हैं तो ये माइनस में आएगा, इसलिए माइनस इक्कीस को हम नहीं लेंगे, यानी इस क्वेश्चन का राइट आंसर 19 इस कंडीशन में। ठीक है, यहाँ पर भी आपका 19 ही आएगा, बट देखिए three ninety nine plus one four hundred, और 400 किसका स्क्वायर है, ये फोर ट्वेंटी का स्क्वायर है, यानी कि इसका स्क्वायर रूट ट्वेंटी आएगा, और 20 जो है आपका बीच की संख्या होगी, यानी मध्य संख्या होगी। 20 से पहले 19 और 20 के बाद 21, यानी 19 और 21 दो संख्याओं का गुणनफल जो है 399 था। तो ये है इसका आंसर 19 सबसे छोटी संख्या आपसे पूछा तो 19 जो है आपकी सबसे छोटी संख्या होगी, यानी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा 19। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि पांच क्रमागत सम संख्याओं का औसत चालीस है और इन संख्याओं में से सबसे छोटी संख्या का मान ज्ञात कीजिए। देखिए आप लोग बिल्कुल पढ़े होंगे, एवरेज भी पढ़े हैं, हर एक चैप्टर पढ़े हैं, ये आपका रिवीजन कोर्स है तो आप बिल्कुल जो है कुछ चैप्टर्स जो है पढ़ के आए तब जो है यहाँ पर रिवीजन होगा आपका अच्छे से, ठीक है ना। अब इसमें क्वेश्चन की आंसर की बात करें तो इस क्वेश्चन का right answer option number B यानी थर्टी सिक्स यदि आपका आंसर आ रहा है तब तो सही है, अन्यथा आप कुछ ना कुछ ज़रूर गड़बड़ किए होंगे, कुछ गलत कर रहे होंगे, इसलिए आपका आंसर नहीं आ रहा है। अब देखिए इसको कैसे हम सॉल्व कर सकते हैं, तो सॉल्व कर सकते हैं, आपको सम संख्या दिया गई पाँच सम संख्या है तो एक्स, एक्स प्लस दो, एक्स प्लस चार, दो दो बढ़ा के लिखते हैं सम संख्या हो चाहे विषम संख्या हो, ठीक है। तो ये दो दो बढ़ा के हमने लिखा तो एक्स प्लस आठ तक बटे पाँच और इक्वल टू फोर्टी, यानी कि ये आपका एवरेज का फार्मूला होता है, संख्याओं का योग बटा संख्या बराबर एवरेज यानी औसत बराबर। अब यहाँ पे इसको सॉल्व करते हैं तो ये आपका आंसर आएगा कितना, थर्टी सिक्स। जब थर्टी सिक्स आएगा तो सबसे छोटी संख्या ही थर्टी सिक्स होगी क्योंकि x को ही हमने सबसे छोटी माना है, ठीक है। अब क्रमागत पांच संख्याएं क्या क्या हो सकती हैं, छत्तीस, अड़तीस, चालीस, बयालीस, चौवालीस, यानी कि सबसे छोटी संख्या थर्टी सिक्स। दूसरी विधि क्या है, दूसरा विधि आप देख सकते हैं पांच क्रमागत सम संख्याओं का योग दिया है फोर्टी इंटू फाइव, यानी कि दो सौ योग निकालने के लिए एवरेज में हम संख्याओं से गुणा कर लेते हैं तो योग आ जाता है यानी कि टू हंड्रेड, और दो सौ बटे पाँच करेंगे तो चालीस एवरेज था। अब देखिए मध्य की जो संख्या यानी कि जो एवरेज होता है वही क्या होता है, बीच की संख्या कहलाती है, एवरेज कहलाता है। यानी कि फोर्टी जब एवरेज है तो इससे पहले दो सम संख्या कौन सी होगी, एक थर्टी एट होगा और एक थर्टी सिक्स होगा, और इसके बाद में भी दो संख्याएं होंगी फोर्टी टू और फोर्टी फोर। यही होता है आपका क्रम से संख्याएं यदि हैं, सम संख्या हो या विषम संख्या हो या प्राकृतिक संख्या है, बिल्कुल आप आसानी से निकाल सकते हैं एवरेज। तो यह फोर्टी था, यानी कि आपसे पूछा गया कि सबसे छोटी संख्या, तो सबसे छोटी संख्या आपकी थर्टी सिक्स, यानी राइट आंसर है थर्टी सिक्स। क्लियर। नेक्स्ट की बात करते हैं, यदि एक संख्या के दो बटा तीन का एक बटा चार सौ है तो वह संख्या क्या है। बिल्कुल आप आसानी से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो यदि इसे सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आएगा सिक्स हंड्रेड यानी छः सौ। अब कैसे सॉल्व होगा, तो मान लेते हैं संख्या क्या है, x है, और x का दो बटा तीन फिर का एक बटा चार इक्वल टू हंड्रेड, तो दो से ये चार कटेगा दो बार में, तो दो तीन छः होगा और छः से सौ में गुणा हो जाएगा छः सौ आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। बारह सौ पैंसठ में से क्या घटाया जाए कि प्राप्त संख्या उनतीस से यानी ट्वेंटी नाइन से पूर्णतः विभाजित हो जाए। तो घटाने के लिए आपको सीधे सीधे जो रिमाइंडर बचेगा उतना ही आपको घटाना पड़ेगा, यानी उनतीस से भाग करें बारह सौ पैंसठ में तो जो आपका रिमाइंडर बचेगा यानी कि रिमाइंडर जो बचेगा वही आपको जो है उसको घटा दिया जाए। यदि वो नहीं रहता तो पूरा पूरा कट जाता। इसका मतलब इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा क्या, सी ऑप्शन सही होगा। लास्ट में आप जब डिवाइड करेंगे तो ये अट्ठारह शेष बचेगा, यानी इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी।
ठीक है, रिमाइंडर अट्ठारह बचेगा, फोर्टी थ्री भाग जाएगा, फोर्टी थ्री भागफल होगा, ठीक है, और जो शेषफल बचेगा अट्ठारह बचेगा, इसलिए अट्ठारह को ही घटाना पड़ेगा तभी उनतीस से डिवाइड होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, दो संख्याओं का अनुपात थ्री रेशियो वन तथा योगफल सेवेंटी टू है, तो दोनों संख्याओं का अंतर ज्ञात कीजिए। अब ये क्वेश्चन जो है मुँह ज़बानी है, आप बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं और यदि सॉल्व करते हैं तो आपका आंसर आएगा थर्टी सिक्स। अब चलिए देखिए हम एक बार जो है इसे मेन मेथड से बताते हैं और फिर जो आपको एक ट्रिकी मेथड से। देखिए मान लेते हैं संख्या थ्री एक्स और टू एक्स है, दोनों को जोड़े एक्स है तो दोनों को जोड़े तो बहत्तर, यानी four x equal to seventy two, तो फोर से भाग करेंगे एक्स की वैल्यू आ गई एट्टीन। अब आपसे पूछा संख्याओं का अंतर, तो थ्री एक्स से एक्स माइनस करेंगे तो टू एक्स और टू एक्स मतलब टू इंटू एक्स की वैल्यू आई है एट्टीन, तो टू इंटू एट्टीन यानी कि थर्टी सिक्स आपका राइट आंसर होगा। अब देखिए सीधे सीधे आप थ्री रेशियो वन दिया था तो तीन एक चार पढ़े और चार का मतलब बहत्तर सेवेंटी टू पढ़े। जब चार का मतलब सेवेंटी टू पढ़ेंगे तो एक का मतलब एट्टीन हो जाएगा। आपसे पूछा कि अंतर बताएं तो तीन में से एक माइनस करें दो और दो का मतलब अट्ठारह दूनी कितना हो जाएगा, छत्तीस हो जाएगा, यानी थर्टी सिक्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। दो संख्याओं का योगफल बीस और गुणनफल इक्यानवे है तो उनके व्युत्क्रमों का योगफल क्या होगा। व्युत्क्रम मतलब जैसे संख्या x है तो उसका व्युत्क्रम होगा एक बटे एक्स। ठीक है, अब देखिए बीस और गुणनफल इक्यानवे है तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा। आपको कैसे सॉल्व करना है आइए उससे सीखते हैं। तो मान लेते हैं संख्या x प्लस वाई बीस है और एक्स वाई इक्यानवे है। अब इसे दोनों को डिवाइड कर लेते हैं तो बीस बटा इक्यानवे, एक बटा वाई और एक बटा एक्स, यही व्युत्क्रम कहलाता है। ठीक है, तो बीस बटा इक्यानवे आपका राइट आंसर पहली विधि है। दूसरी विधि में हम संख्याओं का गुणनफल इक्यानवे दिया है तो तेरह सात इक्यानवे, तेरह और सात जो है अविभाज्य गुणनखंड है इसलिए तेरह और सात कॉमन तो होगा नहीं, यानी कि तेरह और सात बीस भी होगा और तेरह सात इक्यानवे भी होगा, यानी ये फुलफिल हो रहा है। तो एक बटा तेरह व्युत्क्रम एक बटा सात, अब इसे सॉल्व करते हैं तो ये आपका आएगा बीस बटा इक्यानवे। ठीक है, अब देखिए आइए एक चीज़ आपको बताते हैं। जैसे x is equal to मान लेते हैं आपका क्या है फाइव है और y is equal to ten है। ठीक है, हमने माना। अब देखिए एक बटा x सीधे सीधे आप ये फाइव और टेन माने ही नहीं, ठीक है ना, इससे कोई लेना देना नहीं। x माने संख्या एक और y माने, इसका व्युत्क्रम एक बटा एक्स और इसका जो है इसका व्युत्क्रम एक बटा वाई। अब इसमें देखिए एलसीएम एक्स वाई होगा क्योंकि कॉमन नहीं है। अब यहाँ पे y होगा और प्लस एक्स होगा, तो क्या है आपका मान एक्स प्लस वाई चाहे y प्लस एक्स दोनों बात सेम है, यानी कि x प्लस वाई और बटे एक्स वाई। जब भी व्युत्क्रम की बात करेगा तो ऊपर योग यानी कि दोनों को जोड़ के और नीचे दोनों को गुणा करके बस कर दे तो आपका आंसर जो है आसानी से आ जाएगा। यानी यहाँ पर दिया था बीस और यहाँ पर दिया था इक्यानवे, योगफल बीस और गुणनफल इक्यानवे, तो इसलिए आपका राइट आंसर है बीस बटा इक्यानवे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यदि एक संख्या का साठ प्रतिशत दूसरी संख्या के दो तिहाई के बराबर है तो संख्या का अनुपात ज्ञात कीजिए।
अब आप इसे सॉल्व करेंगे तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर क्या होगा, ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, ठीक है ना। अब देखिए दो संख्याएं x और y है, तो हम मान लेते हैं x का साठ परसेंट और दो बटा बराबर दो बटा तीन y दो संख्या है, y थी एक, तो साठ परसेंट यानी कि इसे घटाएंगे आप तो क्या हो जाएगा, y को नीचे कर ले इधर लाए तो ये सौ ऊपर जाएगा, सौ गुणे दो और छः साठ गुणे तीन। अब इसमें एक जीरो से एक जीरो कटेगा, दो तीन छः यानी कि दस बटा नौ यानी कि दस रेशियो नाइन आएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। आप साठ परसेंट को थोड़ा सा और क्विक करने के लिए और जल्दी से करने के लिए आप क्या कर सकते हो, साठ को कितना बना सकते हो, तो साठ को हम बना सकते हैं तीन बटे पाँच। क्या बना सकते हैं, तीन बटे पाँच, तो पाँच दूनी दस और तीन तिली के नौ यानी कि दस बटे नौ इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। देखिए सीधे सीधे आप बना सकते हैं, x का साठ परसेंट को हम क्या बना सकते हैं, साठ को बना सकते हैं तीन बटे पाँच और इधर दिया था दो बटे तीन वाई, यही तो दिया था। अब x बटे वाई करना है तो बिल्कुल आसान है, पाँच से दो में गुणा, तीन से तीन में गुणा, पाँच से दो में गुणा, तीन से तीन में गुणा, तो पाँच दूनी दस और बटे नौ यानी कि टेन रेशियो नाइन इसका आंसर था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। दो अंकों की एक संख्या के अंकों का योग ग्यारह है और यदि अंक के स्थान आपस में बदल दिए जाते हैं तो तिरसठ जो है संख्या जो है तिरसठ कम हो जाती है। अब देखिए जो संख्याओं का जो डिफरेंस है, संख्या और अंक ये दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, तो आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, ये सारी चीज़ें हम आपको डिस्कस करेंगे। तो ये आप इस दी इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं तो आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। पहले देखिए हम ट्रिक इसलिए नहीं बताना चाह रहे कि थोड़ा सा आप ट्रेडिशनल यानी बेसिक चीज़ें आप सीख लें। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ट्वेंटी नाइन, संख्या ट्वेंटी नाइन होगी। अब कैसे होगा ये चीज़ें सीखते हैं हम लोग, ठीक है। तो देखिए मान लेते हैं संख्या इकाई का अंक y तथा दहाई का अंक x है, तो जो संख्या बनेगी y प्लस यहाँ पर दस एक्स प्लस वाई, ये संख्या आपकी बन के तैयार हो जाएगी। प्रथम शर्त दिया था कि x प्लस वाई यानी x अंक है, y भी अंक है, ये आपका ग्यारह होगा। दूसरे शर्त से क्या होगा कि जब संख्या को बदला जाता है तो दस वाई प्लस एक्स संख्या अब बनेगी, अंकों को बदल दिया जाता है, y के जगह पर x, x के जगह पे y, और दस एक्स प्लस वाई, तो संख्या जो नई संख्या है वो तिरसठ अधिक होगी किससे, दूसरी संख्या से, यानी दस एक्स प्लस वाई ये आपका यहाँ पे समीकरण बना। अब दस एक्स दस वाई इधर जाएगा तो ये हो जाएगा nine y minus x equal to sixty three, यानी y minus x equal to क्या सेवन। अब समीकरण एक और सेकंड, फर्स्ट और सेकंड को सॉल्व करते हैं तो यहाँ पे आपका राइट आंसर y का वैल्यू आएगा नाइन और x की वैल्यू आएगी टू, ठीक है ना। इसलिए आपका राइट आंसर होगा क्या, दस गुणे दो और प्लस नौ यानी कि दस दूनी बीस और नौ उनतीस आपका इस संख्या का राइट आंसर, इस क्वेश्चन का राइट आंसर उनतीस होगा। दूसरी विधि क्या है, आप विकल्प से इसे चेक कर सकते हैं।
विकल्प से कैसे चेक कर सकते हैं, तो विकल्प सी में दिया था उनतीस, उनतीस में यदि तिरसठ ऐड करें तो आपका नाइन्टी टू यानी कि बदल गया, इसका मतलब अभी संख्या जो है क्या होगी, उनतीस ही होगी। अब इस क्वेश्चन को देखिए, दो अंकों की एक संख्या के अंकों का योग ग्यारह है और यदि अंकों के अंकों का योग ग्यारह है तो आठ तीन ग्यारह, नौ दो ग्यारह, नौ दो ग्यारह, आठ तीन ग्यारह, सभी का योग ग्यारह है। अब यदि अंक या स्थान आपस में बदल दिए जाते हैं तो संख्या तिरसठ कम हो जाती है, यानी कि छोटी अंक के स्थान बदल देंगे तो जो कम हो जाने का मतलब कि संख्या छोटी थी तभी जो है अंक बदल जा रहा है तो और छोटी हो जा रही है, इसका मतलब यही है, ठीक है ना। तो तिरसठ कम होने का मतलब कि उनतीस में यदि तिरसठ जोड़ते हैं तो संख्या के अंकों का क्या हो जाता है, बदल जाता है, यानी कि नाइन्टी टू में से तिरसठ माइनस करें तो आपका आएगा उनतीस, यानी इस क्वेश्चन का right answer option number C. अब देखिए एक चीज़ और, बिल्कुल आसान सा तरीका है, आप 63 दिया है संख्या का डिफरेंस यानी अंक बदलने पर संख्या का डिफरेंस, तो ये जो होता है आपका किससे डिवाइड होता है, ये आपका डिवाइड होता है नाइन से, तो नौ साते तिरसठ, क्या हो जाएगा, नौ साते तिरसठ। अब इस क्वेश्चन में आपको मिला था कि अंकों का योग ग्यारह है, तो देखिए अब क्या हुआ, x plus y is equal to eleven और x minus y is equal to seven, ये आपका सेवन माइनस आ रहा, अंकों की अंकों का अंतर सेवन आएगा और अंकों का योगफल ग्यारह दिया है। अब x निकालना है तो आप सीधे सीधे ग्यारह सात अट्ठारह और बटे क्या करेंगे दो, यानी कि नौ, y is equal to ग्यारह में से सात चार और का आधा दो, यानी कि नाइन और टू आया, ठीक है ना। अब इसमें संख्या लास्ट में कम हो जाती है तो आपका राइट आंसर होगा ट्वेंटी नाइन, यदि अधिक हो जाती तो नाइन्टी टू होता, तो इसलिए इस क्वेश्चन का right answer option number twenty nine आपका राइट आंसर था। तो तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। यदि अच्छी लगी है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, अपने दोस्तों के पास इसे शेयर भी करें और जो भी आपको सुझाव देना है आप कमेंट के माध्यम से हमें अपनी सुझाव दे सकते हैं। तो प्लीज़ आप इस Exam Trainer यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन आएगा उसे भी प्रेस कर ले ताकि जो भी वीडियो हम आपके लिए अपलोड करें आपको उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं आपसे अगली क्लास में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, ऑल the best.